Guys welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोगों के जैसा ही एक कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग जैसे करते हैं, मतलब आप भी जैसे करते हो, उससे रिलेटेड एक कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले। ये जो कंपनी है वो इन्वेस्टमेंट करती है एंड ट्रेडिंग इन इक्विटी भी करती है, मतलब इक्विटी में भी ट्रेडिंग करती है, म्यूचुअल फंड्स में भी करती है। तो गाइस मतलब हम जैसे कैटेगरी में ही पड़ती है ये कंपनी। कंपनी के बारे में बात करें, कंपनी अंडर वैल्यूड है, बुक वैल्यू से सस्ते में मिल रहा है, काफ़ी सस्ते में आप लोगों को मिल रहा है। कंपनी टोटली डेब्ट फ्री है, कंपनी के पास 0 रुपये के डेब्ट है। उसके साथ साथ अगर बात करें तो कंपनी डिविडेंड, ये मतलब डिविडेंड भी देती है। डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें तो वो निकल के आ रही है 3.64%। कंपनी की फेस वैल्यू 10 रुपये का है। 5 साल की अगर प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें तो भी काफ़ी शानदार रिजल्ट्स निकल के आ रही है, 22.70% CAGR 5 साल की प्रॉफिट ग्रोथ निकल के आ रही है। और अगर रिटेलर्स के बारे में बात करें तो 25% से कम रिटेलर्स की होल्डिंग निकल के आ रही है और प्रोमोटर्स जो है धीरे धीरे अपनी होल्डिंग थोड़ी थोड़ी करके इंक्रीज कर रहा है प्रोमोटर्स। उसके बाद बात करें DIIs में किसकी होल्डिंग है, DIIs में बैंक ऑफ बड़ौदा की होल्डिंग है कंपनी में। चलिए अभी बात करते हैं कौन सी है वो कंपनी। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे एक्चुअली लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक कैसे रहने वाली है, प्रॉफिटेबल रहेगी या लॉस मेकिंग रहेगी, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने लायक है या नहीं। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स एंड कैसे जो है आप अपना प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हो थ्रू the stock. तो चलिए देखते हैं कौन सी है ये स्टॉक। तो गाइस यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, TCFC finance limited. Company क्या करती है ये भी पढ़ सकते हो, business of finance and investment and trading in equity shares, mutual funds, securities, ये सब करती है। मार्केट कैप के बारे में बात करें 43.2 करोड़ की मार्केट कैप है। स्टॉक का पी जो है 5.43 की है, ROC 12.5, ROE 10.8। Book value से हाफ से भी कम प्राइस में आप लोगों को मिल रहा है। एक साल में अच्छा खासा रिटर्न भी देके जा रही है, ऑलमोस्ट 4x return एक साल में देके जा रही है, 250% के आसपास ऑलमोस्ट रिटर्न देके जा रही है ये कंपनी एक साल में। उसके बाद डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें 3.64%, फेस वैल्यू 10 रुपये का, ये तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बता ही दिया था। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें, प्रोज में आप लोग देख सकते हो कंपनी जो है वो ऑलमोस्ट डेट फ्री है, यहाँ पे ऑलमोस्ट लिखा हुआ है लेकिन कंपनी टोटली डेट फ्री है। मैं आप लोग को बैलेंस शीट दिखा दूंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टॉक जो है बुक वैल्यू से आधे से भी कम कीमत में आप लोगों को मिल रहा है। Stock is providing a good dividend yield of 3.64%, ऊपर ही लिखा था और वीडियो के स्टार्टिंग में भी बता दिया था मैं। उसके साथ साथ अगर बात करें company has delivered a good profit growth of 22.70% CAGR over last 5 years, ये भी वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को बता दिया था। 3 साल में रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करें 5.25% निकल के आ रही है और 5 साल की अगर सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करें वो नेगेटिव में जा चुका है, ऑलमोस्ट नेगेटिव 50%, मतलब ऑलमोस्ट हाफ हो गया है 5 साल में इसकी सेल्स ग्रोथ। उसके बाद अगर बात करें क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जून के क्वार्टर में कंपेयर टू मार्च की क्वार्टर कम धंधा हुआ था, मतलब कम सेल्स हुई थी, इसके चलते जो है यहाँ पर भी कम प्रॉफिट आप लोगों को देखने को मिली है नेट प्रॉफिट में। अभी बात करते हैं करंट TTM में कैसे चल रही है कंपनी। करंट TTM में भी अच्छा खासा प्रॉफिट शो कर रही है, लेकिन बहुत सारे कंपनी के केस में क्या होता है ऑलरेडी जो है करंट TTM में टोटल इंटायर 2021 के फाइनेंशियल ईयर से ज़्यादा प्रॉफिट शो कर रही है, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं है। हो सकता है 2022 की फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होते होते ये जो 9.54 करोड़ की जो प्रॉफिट है उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट शो कर दे कंपनी। अभी बात करते हैं बैलेंस शीट की तरफ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी के पास 0 की डेप्ट है, कंपनी के पास कभी डेप्ट थी ही नहीं। कंपनी जो है धीरे धीरे अपनी रिजर्व को इंक्रीज कर रही है। उसके बाद अगर बात करें कैश फ्लो की, तो कंपनी के पास 3 लाख की पॉजिटिव कैश फ्लो है। उसके बाद शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप लोग देख सकते हो प्रोमोटर्स जो है अगर 1 साल 3 साल की कंपैरिजन में देखा जाए तो धीरे धीरे जो है आप अपना प्रोमोटर्स अपना होल्डिंग इंक्रीज कर रहा है। DIIs में बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 3.69% जो होल्डिंग है वो बैंक ऑफ बड़ौदा की है, बाकी किसकी है पता नहीं, यहाँ पे मेंशन नहीं है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पब्लिक में अगर बात करें एक ही बड़े रिटेलर्स की पैसा लगा हुआ है, अगर ये कैलकुलेट करते हैं तो 23.14% जो है हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स का पैसा लगा हुआ है। अभी बात करते हैं कंपनी एक्चुअली लॉन्ग टर्म में कैसी रहने वाली है। पहले बात करते हैं शॉर्ट टर्म में, जो लोग 12 महीने से पहले जो लोग प्रॉफिट बुकिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, मतलब शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो लोग करना चाहते हैं उन लोगों के लिए तो बेहतरीन शेयर रहने वाली है। लेकिन अगर मैं जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं, मतलब लॉन्ग टर्म मतलब मैं 5 से 10 साल की या तो फिर उससे भी ज़्यादा के बारे में बात कर रहा हूँ, तो आप लोगों के लिए यही बोलूँगा गाइस, देखो 5 से 10 साल के लिए प्रॉफिटेबल कंपनी है, आप लोगों को भी प्रॉफिट देके जाएगी, लेकिन उतना प्रॉफिट नहीं दे पाएगी जितना दूसरे स्टॉक्स देगी इस कीमत की। मतलब और भी अच्छे खासे स्टॉक्स है इस 50 रुपीज़ के बिलो और भी अच्छा स्टॉक्स है लॉन्ग टर्म के लिए, जैसे कि RVNL हो गया, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, आज ही बनाई है RVNL। आज के तो सारे वीडियोज़ है 50 रुपीज़ के बिलो बेहतरीन स्टॉक्स के ऊपर है। तो उसके ऊपर एक हो गया गोटी प्लास्कॉन, वहाँ पर भी आप लोग पैसा लगा सकते हो। लेकिन ये 5 से 10 साल के लिए सच कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि कंपनी की सिर्फ एक ही रीज़न है क्यों मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। 3 साल की अगर रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करें, 3 साल में सिर्फ और सिर्फ 5.25% रिटर्न दिया। उसके साथ साथ 5 साल की अगर सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करें वो मुझे बेकार लगा एकदम। डिविडेंड देती है, बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते में मिल रहा है, डेब्ट फ्री है, सब कुछ ठीक है, लेकिन सेल्स में ही ग्रोथ नहीं है 5 साल की। तो गाइज अगर सेल्स ही नहीं रहेगी कंपनी तो कंपनी प्रॉफिट कैसे देगी। देखो टेक्निकली आप लोग मतलब स्विंग ट्रेडिंग या इंट्राडे आप लोग किसी भी कंपनी में कर सकते हो, चाहे वो फंडामेंटली कितनी बेकार भी क्यों ना हो, फंडामेंटली जीरो भी क्यों ना हो, लेकिन अगर आप लोग लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो फंडामेंटल्स तो देखना ही चाहिए। लेकिन फंडामेंटल्स में ये पॉइंट मुझे खटक रही है, तो मैं आप लोग को रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हो तो then you can definitely go for it, अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है तो। अगर कंपनी जो करती है, कंपनी जो बिजनेस करती है उसके ऊपर भरोसा है, कंपनी जैसा वो बिजनेस को डील करती है उसके ऊपर भरोसा है, तो you can definitely go for it, आप लोग को अच्छा खासा रिटर्न देके जाएगा। लेकिन मैं आप लोग को रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ ये कंपनी, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है इसकी सेल्स ग्रोथ। अगर कंपनी से आप लोग जो है वो सर्विस लेते हो तो गाइस, अगर आप लोग को कंपनी की सर्विसेज अच्छी लगती है तो you can definitely go for it, otherwise मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इस कंपनी को for long term. Short term के लिए ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कंपनी को। ऑलमोस्ट 250% के आसपास का रिटर्न देके जा रही है, टू बी एग्जैक्ट 235% का रिटर्न एक साल में। तो शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा पैसा आप लोगों को बना के देगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में कंसोलिडेट कर रही है। यहाँ पे साफ इसका एग्जाम्पल आप लोगों को मिल रहा है।
अभी बात करते हैं आज कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ स्टॉक में, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे जो है शॉर्ट टर्म में आप अपना प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हो एंड स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं आज कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ स्टॉक में। तो गाइस ये एक BSE में लिस्टेड स्टॉक है। यहाँ पे आप लोग इस कंपनी की सिंबल देख सकते हो TCFC FINQ। बाकी बात करें आज कितने क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है स्टॉक में, तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 70.9% डिलीवरी परसेंटेज निकल के आ रही है। और आज मतलब BSE सिर्फ और सिर्फ BSE में लिस्टेड स्टॉक है तो लिक्विडिटी कम होगी। तो यहाँ पे आप लोग 1700 quantity almost 1800 quantity almost trade हुआ है आज, जिसमें से 1200 क्वांटिटी ऑलमोस्ट जो है आज लोग CNC में घर लेके गए थे। बाकी जो परसेंटेज निकल के आ रहा है ऑलमोस्ट 71% माल। तो ज़्यादातर लोग आज डिलीवरी ट्रेड से लिए थे compare to intraday trades, but intraday trade लिया गया था स्टॉक में। तो चलिए अभी बात करते हैं कि ऐसे जो है आप अपना प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हो शॉर्ट टर्म में एंड स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में। तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो BSE की डेली चार्ट खुली हुई है। आज ये कंपनी 0.84% डाउन थी और उसके बाद अगर बात करें 41 रुपीज़ के आसपास ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है। यहाँ पे आप लोग साफ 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 देख सकते हो एक पैटर्न के अंदर कंपनी जो है वो ट्रेड कर रही है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट होती है तो दो ही चीज़ हो सकती है, या तो फिर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दी या तो फिर नीचे की तरफ ब्रेकआउट दी। वो टोटली डिपेंड करती है सितंबर क्वार्टरली की रिजल्ट कैसी आती है, क्योंकि अभी आने ही वाला है सितंबर क्वार्टरली की रिजल्ट, तो उसके ऊपर टोटली डिपेंड करती है। अगर बेकार आती है तो नीचे की तरफ ब्रेकआउट देगी और अगर बहुत ही सही आती है तो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगी एज यूजुअल। अभी बात करते हैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या निकल के आ रही है। मुझे लग रहा है देखो गाइस कंपनी प्रॉफिटेबल रहने वाली है, तो सितंबर क्वार्टरली की रिजल्ट जो है वो भी प्रॉफिट में ही आने वाला है, उसका चांसेस सबसे ज़्यादा है प्रॉफिट में आने की। तो ऊपर की तरफ के ही सारे लेवल्स मैंने मेंशन किया हुआ है। अगर आप लोग बाई करना चाहते हो तो ऊपर की तरफ बाई करके मतलब ब्रेकआउट हो जाने के बाद ऊपर के टारगेट के लिए बाई करके चल सकते हो। अदरवाइज अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट होती है तो आप लोग बाई नहीं करोगे ना। अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट होती है तो आप लोग बाई कैसे करोगे, मतलब क्या करोगे, खुद का ही लॉस खुद ही करोगे, वो तो नहीं होगा ना। इसलिए मैंने ऊपर के सारे लेवल्स मार्क किया हुआ है। तो देखो गाइस अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होती है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन के बाद इंटर करके चल सकते हो स्टॉक में फॉर the target था 58.25। अगर ब्रेकआउट होती है तो 47 की जो टारगेट है, अगर कंफर्म ब्रेकआउट होती है तो 47 की जो टारगेट है वो एज सच कोई काम का नहीं रहने वाला है। और उसके बाद अगर बात करें, अगर यहाँ से ब्रेकआउट हो जाती है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन के बाद आप लोग बाई करके चल सकते हो फॉर the target था 58.25, 68.45 एंड 80.25। लेकिन फिर भी मैंने क्यों 47.7 की लेवल ड्रॉ किया है, उसका एक खास वजह है। अगर मान लो बाई चांस नीचे की तरफ ब्रेकआउट हो जाती है तो अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट होती है और उसके साथ साथ जो रिजल्ट है वो भी सही निकल के आती है तो 34.95 या तो फिर 35 के लेवल से आप लोगों को एक बाउंस बैक देखने को मिल सकती है। बाउंस बैक कंफर्मेशन के बाद आप लोगों को एंटर करना है, तब ये जो रेजिस्टेंस है वो काम में आएगा 47.70। तो बाउंस बैक के बाद आप लोग जब भी बाई करोगे कंफर्म बाउंस बैक के बाद, तब आप लोगों को ये जो फास्ट टारगेट है 47.7 की, ये फास्ट टारगेट यहाँ पे फास्ट रेजिस्टेंस फेस करेगी स्टॉक और यही फास्ट टारगेट रहने वाली है।
इसलिए मैंने ड्रॉ किया था। अदरवाइज अगर सिर्फ और सिर्फ ब्रेकआउट की बात होती तो मैं ये रेजिस्टेंस ड्रॉ नहीं करता था। ये रेजिस्टेंस अगर ब्रेकआउट कंफर्म हो जाती है, हाँ हो सकता है अगर एक फेक आउट रहती है तो यहाँ से इसके ट्रेंड लाइन के ऊपर तो क्लोज कर दिया, लेकिन यहाँ से रेजिस्टेंस पुश करके नीचे गिर जाएगी, उसमें मज़ा नहीं आएगा। लेकिन अगर कंफर्म ब्रेकआउट होती है, ब्रेकआउट होती है प्रॉपर, तो आप लोग को फर्स्ट टारगेट 58.25 की देखने को मिलेगी, सेकंड टारगेट 68.45 and third target 80.25। बाकी अगर नीचे की तरफ से जाती है तो बाउंस बैक कंफर्मेशन के बाद एंटर करना है for the targets of 47.7 and 58.25। अभी बात करते हैं जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं या तो फिर शॉर्ट टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं, स्पेशली शॉर्ट टर्म, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए मैं इस स्टॉक को रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ। जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं वो लोग क्या कर सकते हैं? जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं, देखो गाइस, अगर आप लोगों को ये स्टॉक 30 रुपीज़ के लेवल पे मिल जाती है इन फ्यूचर, तो आप लोगों के लिए बहुत ही एक सही रहेगा। 30 रुपीज़ या तो फिर 20 रुपीज़ के अगर लेवल पे मिल जाती है, देखो मुझे तो नहीं लगता कि आप लोगों को फ्यूचर में 20 रुपीज़ या उससे भी कम कीमत में मिलने वाली है, लेकिन अगर मिल जाती है तो you can definitely go for it for short term trades. Otherwise 30 rupees के लेवल भी सही रहेगा आप लोगों के लिए। तो गाइस मैंने सब कुछ बता दिया, शॉर्ट टर्म में कहाँ पे बाई करना है, swing trading levels, long term में कैसे रहने वाली है, अभी कैसे ट्रेड लेना है वो तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती है, आप लोगों के ट्रेडिंग स्टाइल के ऊपर डिपेंड करती है कि आप लोग शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो या तो फिर आप लोग स्विंग ट्रेडर हो एंड इन्वेस्टर हो, उसके ऊपर डिपेंड करती है। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं guys. Thanks for watching and keep supporting. और गाइस अगर आप लोग के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर भी मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. मैं जितना जल्दी हो सके आप लोगों का जो क्वेश्चन है उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। Bye guys, thanks again for watching and stay safe.